Good morning all of you, good morning, good morning, good morning, good morning. I hope सभी लोग बिल्कुल बढ़िया होंगे एंड, uh, सभी लोगों को मेरी ऑडियो क्लियर है। एक बारी मुझे चेक करके बता दीजिए, माई ऑडिबल? मैंने भी चेक कर लेता हूँ और बाकी आप लोग एक बारी मुझे बता दीजिए। वो गलती से जो है ना, जो मेरा मेन चैनल है Smart & Legal Guidance का, उसके ऊपर हमारा जो है पोर्टल ऑन हो गया था, ठीक है, तो अब ठीक है बिल्कुल, ठीक है जी। चलिए हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। वो गलती से मेरा जो दूसरा चैनल है ना Smart & Legal Guidance का, का कनेक्शन जो है, अ, स्टार्ट हो गया था, कभी-कभी ड्रॉबैक आ जाता है। पहली पहली बार हमने जो है अपना लाइव आना सीखा है ना, इसीलिए। चलो मुद्दे पे आते हैं, अ, जस्ट मुद्दे पे आते हैं। आज की क्लास में हमारा ipc का पहला रिवीजन लेक्चर है। जल्दी जल्दी हम चीज़ों को रिवाइज करेंगे। अ, आज की क्लास के अंदर सबसे पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता देता हूँ जो एग्जामिनर आपसे एक्सपेक्ट रखता है कि बच्चे को ये क्वेश्चन तो आने ही चाहिए। सबसे पहली बात, आपको पहला क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम के अंदर मेंस के अंदर देखने को मिलेगा कि, अ, आप कल्पेबल होमिसाइड से क्या समझते हो। अ, culpable homicide not amounting to murder क्या होता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि कौन-कौन से ऐसे, अ, सर्कमस्टांसेस होते हैं जहां पे culpable homicide not amounting to murder होता है। तीसरा क्वेश्चन आता है कि इंटेंशन क्या जरूरी है हमेशा डेथ कॉज करने के लिए। क्या अगर मेरी इंटेंशन नहीं होगी फिर भी अगर कोई व्यक्ति मेरे हाथों से मर जाता है तो ऐसे केस में क्या मेरे ऊपर कल्पेबल होमिसाइड या मर्डर का चार्ज लगाया जा सकता है? ये तीसरा क्वेश्चन यहां से एक्सपेक्ट रखता है। ऐसे कौन-कौन से मिटिगेटिंग फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से, अ, मर्डर का चार्ज लग, लगा तो होता है लेकिन वो रिड्यूस हो जाता है किसके ऊपर, कल्पेबल होमिसाइड के ऊपर। ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जैसे कि चार्ज तो मर्डर का लगा लेकिन प्रोसिक्यूशन ने, अ, डिफेंस काउंसिल ने मर्डर के चार्ज को कल्पेबल होमिसाइड पे लिया है, ऐसे अपने कोर्ट्स में देखा होगा, हाँ है ना, ठीक है। डिफरेंस बताओ 299 और 300 के बीच में, और ह-, क्या हमें, अ, हर एक मर्डर कल्पेबल होमिसाइड होता है? हाँ भाई होता है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे एक और पूछा हुआ है कि क्या हर एक कल्पेबल होमिसाइड मर्डर होता है क्या, ये आपको एक्सप्लेन करना होगा। तो आज के हमारे सेशन के अंदर, आज के हमारे सेशन के अंदर हम ये चीज को समझेंगे बहुत अच्छे से। चलो सबसे पहले हम, अ, बेर एक्ट को पढ़ लेते हैं, क्योंकि बेर एक्ट पढ़ना बहुत जरूरी होता है हमारी लाइफ में। अगर हम बेर एक्ट नहीं पढ़ेंगे तो फिर किस, अ, किस चीज के लिए फायदा होगा हमारा, ठीक है। तो सेक्शन नंबर 299, 299 हमारा कहाँ पे क्या, क्या डिफाइन करता है, कल्पेबल होमिसाइड के बारे में डिफाइन करता है। 299 हमारे को कल्पेबल होमिसाइड में क्या बता रखा है, अ, कल्पेबल होमिसाइड का मतलब होता है कि भाई यहाँ पे मैं आपको एक मिनट में बता देता हूं कि अगर कोई भी व्यक्ति, भला-, भले ही वो लड़का हो या लड़की हो, अगर वो डेथ कॉज करते हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आ गया, यार ये डेथ का मतलब क्या होता है, जल्दी जल्दी बताओ। डेथ का क्या मतलब होता है कि क्या मैं अपनी गाड़ी ड्राइव करते हुए किसी एनिमल को उड़ा देता हूं तो मैंने एनिमल की डेथ कॉज करी है, तो क्या मेरे ऊपर कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज लगेगा, क्या मेरे ऊपर मर्डर का चार्ज लगेगा, क्योंकि वहां पे भी तो मैंने डेथ कॉज करी है। जल्दी जल्दी बताओ, क्या ये हमारे कल्पेबल होमिसाइड और मर्डर का, अ, डेफिनेशन के अंदर, मतलब, सेक्शन में आएगा नहीं आएगा? क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कोई भी व्यक्ति अगर डेथ कॉज करता है, तो इसके लिए मुझे जाना पड़ता है डेथ की डेफिनेशन में। डेथ को हमारे को कहां डिफाइन करा हुआ है? सेक्शन नंबर 46 के अंदर। आपके पास ipc का बेयर एक्ट अपने हाथ में होना चाहिए। अगर आपके पास ipc का बेयर एक्ट नहीं होगा काम नहीं चलेगा। अपने हाथ में ipc का बेयर एक्ट लेके बैठना। तो यहाँ पे वर्ड क्या लिखा हुआ है? डेथ। तो अगर कोई भी व्यक्ति मतलब डेथ कॉज कर देता है और वो एनिमल की डेथ होती है, क्या मर्डर लगेगा, कल्पेबल होमिसाइड लगेगा? द आंसर इज नो, क्योंकि डेथ की डेफिनेशन अगर मैं सेक्शन 46 में बोलता हूं तो ipc के अंदर डेथ का मतलब बोला जाता है ये ह्यूमन बीइंग की। अगर आप ह्यूमन बीइंग की डेथ कॉज करते हो तब आपके ऊपर कल्पेबल होमिसाइड या मर्डर का चार्ज लग सकता है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई सभी लोग मेरे को बताओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे एक बात मेरे को क्लियर हो जाती है कि whoever causes death by doing any act with intention, एक हमारी मेंसरिया आ गई। अब आप लोग एक बारी मुझे बताओ एलिमेंट्स ऑफ क्राइम क्या होते हैं? एलिमेंट्स ऑफ क्राइम बताओ मेरे को क्या होते हैं? What are the elements of crime? What are the elements of crime? Elements of crime का मतलब होता है पहले हमारे को चाहिए होती है मेंसरिया, प्लस फिर हमें चाहिए होता है एक्टस रियस। हाँ है ना, ये दो चीजें अगर होंगी तो ही हमारा अपराध बनेगा। अगर हमारे पास मेंसरिया एक्यूज पर्सन की प्रूव हो गई है और एक्टस रियस प्रूव हो गया है तो हम उस सिचुएशन में क्या बोलते हैं कि एक्यूज पर्सन ने ही अपराध किया है। ठीक है, तो अब ऐसे केस में यहां पे अब हमें ढूंढनी पड़ेगी मेंसरिया। हमारे कल्पेबल होमिसाइड ने कितनी तरह की मेंसरिया बता रखी है? पहली तो इंटेंशन टू कॉज डेथ, ठीक है, चलो एक मेंसरिया हमारे को पता लग गई। दूसरी मेंसरिया कौन सी बोल रखी है, यहाँ पे लिखा है और intention to cause such bodily injury, ठीक है, intention to cause such bodily injury which likely to cause death. और तीसरी मेंसरिया क्या लिखी हुई है यहाँ पे? और तीसरी मेंसरिया कौन सी है? नॉलेज। हे राम, यहाँ पे क्या बोला हुआ है हमारे को? हमारे को एक बात क्लियर हो जाती है, हमारे को एक बात क्लियर हो जाती है कि यहाँ पे सेक्शन नंबर 299 के अंदर हमें क्या बोल रखा है? सेक्शन नंबर 299 में तीन तरह की मेंसरिया बोल रखी है, ठीक है, जो कि हमारा कल्पेबल होमोसाइड है। ये चीज याद रखनी है आपको। सबसे पहले बोला है intention to cause death, intention to cause death. दूसरी मेंसरिया कौन सी बोली है? Intention to cause such bodily injury, such bodily injury which likely to cause death. नहीं समझे मेरी बात? तीसरी मेंसरिया क्या लिखी हुई है? Knowledge which likely to cause death.
बस पूरे के पूरे मर्डर, पूरे के पूरे कल्पेबल होमिसाइड के अंदर केवल आपको बस ये चीज याद रखनी है। अगर आपको ये चीज याद हो गई, आपके आधे से ज्यादा जीवन में टेंशन खत्म हो जाएगी कि ये जो केस है कल्पेबल होमिसाइड का है, ये जो केस है ये मर्डर का है। बस ये तीन चीजें आपको जीवन भर याद रखनी पड़ेंगी, याद रखना मेरी बात। तो जो लोग पढ़ने वाले हैं केवल वही हमारी क्लास में आए तो, तो ही फायदा रहेगा, याद रखना, ठीक है। चलो यहाँ पे हमारे केवल जीवन में ये तीन चीजें याद रखनी पड़ती है। पहला इंटेंशन टू कॉज डेथ, दूसरा intention to cause such bodily injury which likely to cause death, तीसरा knowledge which likely to cause death, ठीक है। ये तीन फैक्टर से हमारे को पता लगता है केस यार कल्पेबल होमिसाइड में आ रहा है, अच्छा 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 केस जो है हमारा मर्डर में आ रहा है। इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अब यहां से हमने डेथ का मतलब समझा। डेथ का मतलब होता है ह्यूमन बीइंग की डेथ करना, एनिमल वगैरह की डेथ करने पे कल्पेबल होमिसाइड या मर्डर का चार्ज नहीं लगता है। एक क्वेश्चन और आता है कि अगर अनबॉर्न बेबी है, ठीक है, अगर अनबॉर्न बेबी है, अनबॉर्न बेबी, ठीक है, वो अभी मदर्स की वूम में है, अब इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा बताओ? अगर बेट, जो बच्चा है वो भी अनबॉर्न है, जो बच्चा है वो भी अनबॉर्न है, आ, उसका जन्म नहीं हुआ है, वो मदर्स की वूम में है, और अगर कोई कोशिश करता है बच्चे को मारने की, तो क्या ये कल्पेबल होमिसाइड होगा? बच्चा तो यार ह्यूमन बीइंग है, ठीक है, तो क्या ये अपना कल्पेबल होमिसाइड या मर्डर में आएगा? The answer is no. ये हमारा कवर होगा सेक्शन नंबर 312 से लेके 317 के अंदर, जिसको हम क्या बोलते हैं, मिसकैरेज। इतनी बात क्लियर हो गई, क्योंकि जब तक बच्चा बाहर नहीं आता है तब तक हमें कैसे पता कि वो ह्यूमन बीइंग है नहीं है, समझ मेरी बात, ठीक है। कानून की नजर से अगर मैं बात करूं तो, क्योंकि अभी वो मदर्स की वूम में है तो उसको ह्यूमन बीइंग कैटेगराइज हम नहीं करते हैं। इसी के लिए हमारा एक अलग प्रोविजन बना रखे हैं कि भाई अगर बच्चा मदर्स की वूम में है तो उसको कल्पेबल होमिसाइड मत बोलना, मर्डर मत बोलना, उसको 312 से लेकर 317 में हमने पहले से अलग प्रोविजन बना रखी है। अब एक और क्वेश्चन आता है कि अब एक और क्वेश्चन आता है कि भाई अगर मान लेते हैं कि अगर कोई अनबॉर्न बेबी है लेकिन उसका जो कोई भी बॉडी पार्ट है, एनी बॉडी पार्ट, उसका कोई भी बॉडी पार्ट अगर बाहर आ चुका है और फिर कोई बच्चे को मारने की कोशिश करता है और बच्चे को मार देता है, अब क्वेश्चन ये आता है क्या ये कल्पेबल होमिसाइड होगा, क्या ये मर्डर होगा? The answer is yes. अब ये कल्पेबल होमिसाइड होगा, मर्डर तो नहीं बोलेंगे इसे, ये हमारा क्या होगा, कल्पेबल होमिसाइड होगा। ये बात तो मैं बोल रहा हूं सर, आपकी बात पे हम भरोसा कैसे करें, आप तो कुछ भी बोल दोगे। नहीं, मैंने मेरे साथ साथ आ, अगर आप सेक्शन नंबर 299 एक्सप्लेनेशन नंबर 3 पढ़ोगे एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा कि मेरी बात सत्य है। सेक्शन नंबर 299 का एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री पढ़ोगे, वहां पे भी ये लिखा हुआ है कि भाई देखो अगर बच्चा मदर्स की वूम में है तो हम कल्पेबल होमिसाइड नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर बच्चे का कोई बॉडी पार्ट बाहर आ गया है ऐसे केस में ये कल्पेबल होमिसाइड में चला जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई, सभी लोगों को याद हो गया, सभी लोगों को क्लियर हो गया? चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, एक बार आपके मैं भरोसे के लिए एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री भी पढ़ा देता हूं बेरक से, कहीं आप बोलो सर आप तो मजाक कर रहे हो, आप तो झूठ बोल रहे हो। ठीक है, एक बार हम एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री भी पढ़ लेते हैं साथ में। ठीक है, चलो क्या लिखा हुआ है कि अगर कोई भी डेथ कॉज करता है किसी चाइल्ड की, और चाइल्ड कहां पे है, मदर्स की वूम में है, तो इसको हम होमोसाइड नहीं बोलेंगे। होमोसाइड का मतलब क्या होता है? होमोसाइड का मतलब क्या होता है? होमोसाइड का मतलब होता है कि एक ह्यूमन बीइंग किसी दूसरे ह्यूमन की जान लेता है तो उसको हम होमोसाइड बोलते हैं। तो एक ह्यूमन बीइंग अगर बच्चे के, बच्चे की जान लेता है जो कि मदर्स की वूम में है, तो मैंने अभी आपको क्या बोला, कानून की नजर में उसको अभी ह्यूमन बीइंग नहीं बोला जाएगा। तो इसीलिए यार होमोसाइड कैसे हो गया, वो तो अभी मदर्स की वूम में है। ठीक है, तो उसके लिए हम कहां जाएंगे, 312 से लेकर 317 तक मिसकैरेज वाले टॉपिक में जाएंगे। क्लियर हो गई मेरी बात ये तो? ठीक है, आगे क्या बोला हुआ है कि अगर इसको हम कल्पेबल होमिसाइड जब बोलेंगे जब अगर कोई भी व्यक्ति डेथ कॉज करता है किसी भी लिविंग चाइल्ड की, जिस, और वो चाइल्ड जिसका कोई भी बॉडी पार्ट, कोई भी बॉडी पार्ट बच्चे का बाहर आ चुका है, ठीक है, लिखा है ना ब्रॉट फोर्थ, बाहर आ चुका है, तो ऐसे केस में इसको हम क्या बोलेंगे, कल्प, कल्पेबल होमिसाइड बोलेंगे। बात खत्म। अब बच्चा जिंदा पैदा हो, बच्चा मरा हुआ पैदा हो और फिर उसको बच्चे को मारने की कोशिश करी जाती है, मार दिया जाता है, तो ऐसे केस में ये क्या बोला जाता है, कल्पेबल होमोसाइड बोला जाता है। कहां लिखी है बात, सेक्शन 299 के एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री में लिखी हुई बात। याद हो गई? कोई बच्चा ऐसा जिसको कंफ्यूजन हो, जल्दी बताओ भाई। चलो ये भी बात मेरे को बहुत अच्छे से समझ में आ गई। तो कल्पेबल होमिसाइड में मैंने क्या पढ़ा, तीन मेंसरिया होती है। पहली mens rea intention to cause death, दूसरी mens rea intention to cause such bodily injury which likely to cause death, तीसरी मेंसरिया कौन सी कि knowledge which likely to cause death. Culpable homicide का एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री कहता है कि बच्चे को हम नहीं बोलते भाई, बच्चा मदर्स की वो में है तो कल्पेबल होमिसाइड नहीं होगा, लेकिन उसका बॉडी पार्ट बाहर आ गया तो कल्पेबल होमिसाइड होगा, बात खत्म हो जाती है। चलो जी, और इसके अंदर बात एक देखते हैं हम, ठीक है, इसके अंदर और हम बात को देखते हैं। इसके अंदर दो केस ही आपको याद रखने होते हैं, इसके अंदर आपको दो केस याद रखने होते हैं। सबसे पहला केस हमारा कौन सा आता है, याद रखना हमेशा, ठीक है, आप लोगों को केस लॉज भी याद रखने हैं ना, साथ साथ हम केस लॉज भी पढ़ लेते हैं, ठीक है। केवल दो केस आपको याद रखने पड़ेंगे। कौन से केस है, एक तो है Moti Singh versus state of UP, Moti Singh culpable homicide के कंटेक्स्ट में मैं बोल रहा हूं, Moti Singh versus state of UP, क्या कहा था इस केस में? कौन से ईयर का केस है ये? हमारा 1964 सुप्रीम कोर्ट का केस है। इस केस में क्या बोला था? ये क्या हुआ था भाई, एक बंदे को ना गोली मार दी गई थी, ठीक है, ए नाम मान लेते हैं, ए नाम के व्यक्ति को गोली मार दी थी, ठीक है। अब गोली मार दी, बंदा मरा नहीं था, बंदे को हॉस्पिटल लेके गए, ए नाम का व्यक्ति हॉस्पिटल में एडमिट हुआ, ओए होए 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 ये तो बच्चा, ये बंदा जो है बच गया, ठीक है। फिर 20 दिन का इसने बेड रेस्ट करा, 20 डेज के बाद इसको डिस्चार्ज कर दिया गया, ठीक है। 20 डेज के बाद अपनी पट्टी उट्टी करा के सब बढ़िया हो गया मामला, ये अपना बाहर आ गया, ठीक है। फिर अपने घर में आराम से घूम रहा था, एक दिन अचानक इसकी डेथ हो गई, अचानक ए नाम के व्यक्ति की डेथ हो गई, ठीक है। चलो जी, अब इसके जो ए नाम के व्यक्ति के फैमिली मेंबर्स थे उन्होंने इसका क्रिमिनेट भी कर दिया, ठीक है, अंतिम संस्कार भी कर दिया, चुपचाप सीक्रेटली अंतिम संस्कार भी कर दिया। फिर जो ए नाम के लीगल रिप्रेजेंटेटिव थे वो भागे भागे गए कोर्ट के पास कि देखो जैसा आप ये, और एक्यू गोली किसने मारी थी, डब्ल्यू ने मारी थी, मान लेते हैं, मान लेते हैं डब्ल्यू ने गोली मारी थी। तो ए नाम के व्यक्ति के एलआर गए डब्ल्यू के ऊपर केस करने कि जैसा आप देखो डब्ल्यू ने गोली मारी थी, हॉस्पिटल में डिस्चार्ज हुए, बाहर आए, मर गए, तो डब्ल्यू ही है कल्प्रिट। अब आप लोग मुझे बताओ, क्या यहाँ पे आप अगर जज की चेयर पे बैठे होंगे तो क्या आप डब्ल्यू को कन्विक्शन दोगे मर्डर की या कल्पेबल होमिसाइड की या मर्डर की? बताओ, क्या आप लोग इसे कन्विक्शन दोगे क्या? बताओ, आप इसे कन्विक्शन दोगे क्या ए नाम के, ये डब्ल्यू नाम के व्यक्ति को? यार सीधी सी बात है, क्या यहाँ पे डब्ल्यू की इंटेंशन थी भाई, वो जब गोली मारी थी उस टाइम तक के लिए इसको जो कन्विक्शन मिलनी चाहिए थी वो मिलनी चाहिए थी, वो मिली होगी, ठीक है। लेकिन मेन पॉइंट यहाँ पे ये है कि जब वो डिस्चार्ज हो गया हॉस्पिटल से, उसके बाद जब ए नाम के व्यक्ति की डेथ हो गई, तब, तब की सिचुएशन में बताओ, तब डब्ल्यू जो है क्या ए की जान गई है उसके लिए जिम्मेदार होगा क्या? मेन पॉइंट ये है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं होगा। क्यों भाई? तुम्हारी पहले बात बताओ, आ, इस ए नाम के व्यक्ति का पोस्टमार्टम हुआ नहीं हुआ? आपने अंतिम संस्कार सीक्रेटली क्यों करा घर वालों? इसकी एक्सप्लेनेशन आपने दी नहीं दी। तो हमें क्या पता कि ए नाम के व्यक्ति की डेथ जो है वो डब्ल्यू की गोली से ही हुई है या तुम लोगों ने इसको मार दिया होगा ए नाम के व्यक्ति को और चुपचाप तुमने क्रिमिनेट कर दिया होगा, ठीक है। तो कंफ्यूजन है ना, डाउट है ना। और आपको कानून के अंदर पता होगा कि अगर कोर्ट के अंदर कहीं भी तरह कोई भी तरह का डाउट आता है, वो डाउट किसको दिया जाता है? आपको, मुझे, एक्यूज पर्सन को। तो बेनिफिट ऑफ डाउट किसको दिया जाता है? बेनिफिट ऑफ डाउट किसे दिया जाता है? एक्यूज्ड को दिया जाता है, गिवन टू एक्यूज्ड। अब बेनिफिट ऑफ डाउट, डाउट आ गया ना यार, ना तो पोस्टमार्टम कराया, ना तुम एक्सप्लेनेशन दे रहे कि तुमने क्रिमिनेट सीक्रेटली क्यों करा, ठीक है, या फिर वो सीढ़ियों से उतर रहा होगा ए, तब गिर गया होगा, सर पे चोट लगे तब मर गया होगा, कोई ना कोई तो फैक्टर होगा ना, मिटिगेटिंग फैक्टर होगा ना, ठीक है। जब हम डब्ल्यू पे चार्ज लगाने को रेडी हैं, इसको हम जेल भेजने के लिए रेडी हैं, बट प्रूव तो कर दो ये बात। प्रूव नहीं कर पाए, पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आई, पोस्टमार्टम हुआ ही नहीं, पता ही नहीं लगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, तो भैया इसको फिर इस पर्टिकुलर पॉइंट के लिए बाइज्जत बरी कर दिया। तो Moti Singh versus state of UP में ये बात को क्लियर करा गया था। मेरी बात क्लियर हुई?
ठीक है, चलो फिर एक और केस है, एक और केस है हमारा, हमारा एक और केस आ जाता है। कौन सा केस आता है हमारा? जोगेंद्र, ये इंपॉर्टेंट केस है, याद रखना। Joginder Singh versus state of Punjab, Joginder Singh versus state of Punjab. क्या हुआ था इस केस के अंदर? ये भी हमारे कल्पेबल होमोसाइड के कंटेक्स्ट में है। हालाँकि अगर मैं बोलूं कि आ, थोड़ा सा दिमाग लगाना, थोड़ा सा दिमाग लगाना, जो हम ये कल्पेबल होमोसाइड पढ़ रहे हैं यहाँ पे ना डायरेक्ट और प्रॉक्सिमेट कॉज होना जरूरी है। मैंने क्या बोला कि कल्पेबल होमोसाइड को अगर हमें अपराध बनाना है, कल्पेबल होमोसाइड को अगर हमें अपराध बनाना है, तो यहाँ पे एक चीज जीवन में याद रखना, कभी कंफ्यूजन नहीं आएगी जीवन में, कि हमेशा डायरेक्ट एंड प्रॉक्सिमेट कॉज होना जरूरी है। डायरेक्ट एंड प्रॉक्सिमेट कॉज होना जरूरी है। डायरेक्ट मतलब भाई तुम्हारा डायरेक्ट वार करना जरूरी है, समझ रहे हो मेरी बात? डायरेक्ट और प्रॉक्सिमेट कॉज कि तुमने डंडा इतनी जोर की मारा और तुमने ही मारा है, वो मारा है, ठीक है, तो वो तुम्हारा हाथ होना चाहिए उसके अंदर। ऐसा नहीं है कि तुमने ओम ह्रीम श्रीम श्रीम तुमने कुछ मंत्र वंत्र पढ़े, भुम, ऐसे तुमने कुछ मंत्र पढ़ के बोल दिया और बंदा मर गया। ऐसे में तुम्हारा कोई डायरेक्ट एंड प्रॉक्सिमेट कॉज है नहीं है। तो यहाँ पे हमेशा याद रखना कल्पेबल होमोसाइड और मर्डर के अंदर डायरेक्ट और प्रॉक्सिमेट कॉज होना जरूरी है। तो यहाँ पे जो हमने अभी केस पढ़ा था Moti Singh versus state of UP का, ठीक है, तो यहाँ पे यही पॉइंट था कि डायरेक्ट और प्रॉक्सिमेट कॉज है या नहीं है। अब बताओ बंदा सीढ़ियों से गिर के मर गया होगा या कैसे भी मर गया होगा, ठीक है, बेचारे डब्ल्यू को तुम क्यों बोल रहे हो यार, डब्ल्यू ने तो धक्का नहीं दिया ए को, अगर दिया भी हो तो पीएमआर रिपोर्ट दिखा दो, वो नहीं दी इन्होंने, तो इस वजह से देयर इज नो, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला there is no direct and proximate cause, so here W is will is not convicted, तो ही विल बी एक्विटेड, डब्ल्यू को एक्विट कर दिया गया था। मेरी बात क्लियर हुई? मेरी बात क्लियर हुई सभी लोगों को? तो हमेशा ये चीज याद रखिएगा। फिर आया Joginder Singh versus state of Punjab. इस केस में क्या बोला था कि एक एक्यूज था ए नाम का व्यक्ति, एक्यूज ने क्या करा, एक, एक मतलब ए नाम के व्यक्ति ने, मैं पहले आपको एक्यूज वगैरह नहीं बोल रहा, ए नाम के व्यक्ति ने बी की बहन को छेड़ दिया, ठीक है, ए नाम के व्यक्ति ने बी की बहन को छेड़ा। अब इस केस में बी को आया गुस्सा भाई, अब बी गया ए के घर पे, फिर इसने भी वही सेम हरकतें करी, ठीक है, ए को भी गुस्सा, और बी अपने साथ दो तीन बंदे लेके गया था, ठीक है, और बी जो है ए को पकड़ने के लिए गया, ए भागा, बी उसके पीछे भागा, दोनों जंगल में भाग रहे हैं, ए आगे आगे बी पीछे पीछे, कि आज मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा वगैरह वगैरह, ठीक है। अब ए नाम का व्यक्ति डर के मारे कुएँ में कूद गया, और जब ए नाम का व्यक्ति कुएँ में कूदा उस टाइम पे बी बहुत पीछे खड़ा हुआ था, ठीक है, बहुत डिफरेंस था, ना ही बी नाम का व्यक्ति ए को धक्का दे सकता था वगैरह वगैरह, ठीक है, बहुत दूर दूर थे दोनों के दोनों। तब ऐसे केस में ए जब कुएँ में कूदा, ए डाइड, ए डाइड। अब यहाँ पे क्वेश्चन आया, क्या बी के ऊपर कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज लगना चाहिए है क्या, ये क्वेश्चन आया।
क्या यहाँ पे बी के ऊपर कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज लगना चाहिए क्या? तो वही डायरेक्ट और अपना प्रॉक्सिमेट कॉज का क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो ऐसे केस में सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड करा था कि जोगिंदर सिंह जो है ये एक्यूज पर्सन यही था, बी, बी का बी यही था, ठीक है। Joginder Singh is not liable for the culpable homicide. Joginder Singh को हम कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज लगाने के लिए लाइबल नहीं ठहराते हैं। क्यों नहीं ठहराते हैं? क्योंकि यहाँ पे कोई डायरेक्ट और प्रॉक्सिमेट कॉज नहीं है, और जब ए नाम का व्यक्ति कुएँ में कूदा उस टाइम पे जोगिंदर सिंह बहुत ज्यादा पीछे खड़ा हुआ था, ठीक है। हालाँकि अगर मैं आपको इसका भी नाम बताऊँ, इसका नाम था रुपेंद्र सिंह, ठीक है, इसका नाम था रुपेंद्र सिंह, इसका नाम था जोगिंदर सिंह। समझ में आ गई मेरी बात? कंफ्यूजन दूर हो गई। चलो, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि यार दोनों की दूरी बहुत दूर दूर थी, ना ही कोई डायरेक्ट और, और यहाँ पे प्रोसिक्यूशन से कोर्ट चिल्लाया जा रहा था कि प्रोसिक्यूशन अप्रूव कर दो ना कि जोगिंदर सिंह के डर की वजह से या जोगिंदर सिंह के कुछ डायरेक्ट और प्रॉक्सिमेट कॉज का कोई एक्ट करा हो, कोई एक्ट ही नहीं करा, कोई बात प्रूव ही नहीं हो पाई, तो इसलिए बेनिफिट ऑफ डाउट किसको दिया गया? एक्यूज पर्सन को दिया गया। सबको याद हो गया? तो ये दो केस आपको याद रखने पड़ते हैं, ये दो केस आपको याद रखने पड़ते हैं। पहला case Moti Singh versus state of UP, दूसरा case Joginder Singh versus state of Punjab. Direct और प्रॉक्सिमेट कॉज के लिए, बिकॉज कल्पेबल होमिसाइड के लिए बहुत जरूरी है। कल्पेबल होमिसाइड की इंटेंशन बताइए अभी चैट बॉक्स के अंदर मुझे, सभी लोग कल्पेबल होमिसाइड में कितनी तरह की इंटेंशन चाहिए होती है मुझे बताओ अभी की अभी, जल्दी जल्दी बताओ। I am just waiting for all of your answers, ठीक है। मेरे से, मेरे साथ साथ रिपीट करो कि अगर मुझे कल्पेबल होमिसाइड का अपराध बनाना है जो कि मेरा सेक्शन नंबर 299 के अंदर डिफाइन करा हुआ है, तो मेंसरिया क्या कौन कौन सी चाहिए होंगी? पहला इंटेंशन, किस कितनी लेवल की इंटेंशन? डेथ कॉज करने की, अरे राम राम राम। दूसरी कौन सी इंटेंशन? कि लाइकली टू कॉज डेथ करने की, ठीक है, लाइकली टू कॉज डेथ करने की, ठीक है। तीसरी इंटेंशन कौन सी है, मतलब तीसरी मेंसरिया, नॉलेज अगर है ना लाइकली टू कॉज डेथ, तो अगर ये तीनों में से कोई भी मेरी इंटेंशन मेंसरिया सॉरी मेंसरिया अगर कोर्ट में प्रूव हो गई, आँखें बंद करके कोर्ट कल्पेबल होमिसाइड का आपके ऊपर चार्ज लगा देगा, आँखें बंद करके कोर्ट आपके ऊपर कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज लगा देगा। अगर आपके ऊपर कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज लग गया तो पनिशमेंट हमको कहां मिलेगी? पनिशमेंट आपको मिलेगी सेक्शन नंबर 304 के अंदर, जो कि दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड करा हुआ है। पार्ट नंबर वन में लाइफ इंप्रिजनमेंट और टेन इयर्स, ठीक है, पार्ट टू में टेन इयर्स और फाइन। बात क्लियर हुई मेरी? बात क्लियर हुई? याद हुई चीजें? बताओ बताओ बताओ।
ठीक है, चलो समझ में आ गई ना। चलो अब थोड़ा सा कदम हम आगे बढ़ाते हैं, आगे बढ़ाते हैं, आगे बढ़ाते हैं। तो अभी हम बेरक पर चलते हैं दोबारा, बेरक पर चलते हैं हम दोबारा, दिमाग लगाने अपने आप बेरक के ऊपर चलते हैं। क्या बता रखा है हमारे को बेरक ने? अभी हमने क्या पढ़ा था? Intention to cause death, intention to cause such bodily injury, likely to cause death, knowledge which likely to cause death. ठीक है जी, चलो क्या लिखा है ये बात? Intention to cause death, intention to cause such bodily injury या knowledge likely to cause death. ठीक है, एक कंफ्यूजन अब आ जाएगी आपको जीवन में। अब जितनी यहां तक अगर आपने मेरी क्लास देखी है तो थोड़ा सा और देखना, ठीक है, आपको एक कंफ्यूजन मैं दूर करने वाला हूं जो आपको जीवन भर परेशान करती होगी। ठीक है, जो आपको जीवन भर परेशान करती होगी। क्या है वो कंफ्यूजन, मैं आपको बता देता हूं। अब थोड़ा सा मर्डर पे चलते हैं। ठीक है, हम मर्डर पे आ गए। मर्डर में देखो अब क्या लिखा हुआ है, ये बहुत दिमाग खाऊ वाली बात है, बट है सिंपल सी, जो जीवन भर आपको परेशान करेगी, आपको कोई जीवन में क्लियर नहीं कर पाएगा, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं, याद रखना। क्या लिखा है यहाँ पे कि भाई एक्सेप्ट इन कल्पेबल होमिसाइड के मैटर को छोड़कर इन्होंने क्या बोला है कि भाई अगर कोई भी व्यक्ति डेथ कॉज करता है, कोई डेथ कहां पे डिफाइन है बताओ हमारे को? डेथ शब्द को पहचानने के लिए ipc ने डेथ का मतलब क्या बता रखा है? मैं कौन से सेक्शन की तरफ जाऊंगा? मैं one two three four five six seven eight कौन से सेक्शन की तरफ जाऊंगा? जल्दी जल्दी बताओ मुझे, जल्दी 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 बताओ। इतनी क्लास देखी है तो इतना तो तुम्हें आइडिया हो गया होगा। चैट बॉक्स के अंदर मेरे को डेथ वर्ड डिफाइन करा हुआ है 46 में, डेथ ऑफ ह्यूमन बीइंग, कि अगर मैं गाड़ी चलाते हुए किसी एनिमल को उड़ा देता हूं तो मेरे ऊपर कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज नहीं लगेगा, मेरे ऊपर मर्डर का चार्ज नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि डेथ तो मैंने कॉज करी है, लेकिन वो एनिमल की डेथ है। लेकिन ipc में पनिशेबल डेथ किस लिए करा हुआ है? केवल ह्यूमन बीइंग के लिए करा हुआ है। एम आई क्लियर? चलिए ये भी बात मेरी क्लियर हो जाती है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सभी लोग ध्यान से समझना मेरी बात। आज अभी मैं आपको जो बताने जा रहा हूं बहुत गौर से समझना, ठीक है। आपको कंफ्यूजन आएगी, मैं वो दूर करके जाऊंगा। तो यहाँ पे मर्डर की बात कर रहे हैं। मर्डर में क्या बोला है? इंटेंशन टू कॉज डेथ। हे राम, ये तो मैंने कल्पेबल होमिसाइड में भी पढ़ा था यार, ये मर्डर में भी इंटेंशन टू कॉज डेथ आ गया, ठीक है। मेंसरिया जो है यही सेम मेंसरिया हमारे को कल्पेबल होमिसाइड में भी है, यही सेम मेंसरिया हमारे को मर्डर में भी है। अब भाई मैं कहां पे कन्विक्शन दूंगा? क्योंकि अगर कल्पेबल होमिसाइड का चार्ज लगा तो कन्विक्शन तो उसकी 304 में है। अब अगर मर्डर के अंदर चार्ज लगेगा तो उसकी कन्विक्शन 302 में है, पनिशमेंट उसको 302 में मिलेगी। तो हम कहां जाएंगे यार? दिमाग में कंफ्यूजन आ गई। इसका सोल्यूशन आप में से किसी के पास है जो मेरे बैच में बच्चे पढ़ते हैं उनके अलावा, ठीक है, वो तो आंसर दे ही देंगे, तुम लोग आंसर मत देना, ठीक है, तुम लोग आंसर मत देना, आ, जो बैच वाले बच्चे हैं। तो बताओ जरा, जो यूट्यूब वाले बच्चे हैं उनसे मैं पूछना चाहूंगा, इस दोनों में डिफरेंस क्या है? 299 में भी मेरे को यही पढ़ा मैंने, सेक्शन नंबर 299 का अगर मैं पहली वाली मेंसरिया की बात करूं वहां भी इंटेंशन टू कॉज डेथ है, और अगर मैं 300 की पहली वाली मेंसरिया की बात करूं वहां भी इंटेंशन टू कॉज डेथ है। अब भाई क्या है इसका मतलब, कोई बता सकता है मुझे? I am just giving you the challenge, मैं आप लोगों को ये चैलेंज दे रहा हूं।
अगर आप में से कोई बता दे तो। 99.9% लोग इस बात पे आके अटक जाते हैं, फिर उनके दिमाग में कंफ्यूजन आती है कि भाई कल्पेबल होमिसाइड और मर्डर के बीच में डिफरेंस बताना इंपॉसिबल है। गलत हो भाई तुम लोग, गलत हो, गलत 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 हो। ठीक है, चलो मैं बता देता हूं, अभी हम उसके बारे में बात करेंगे। दूसरे मेंसरिया की बात कर लेते हैं। दूसरा मेंसरिया क्या कह रहा है? Intention to cause such bodily injury, जहां पे ऑफेंडर बात जानता है, ऑफेंडर नोज, क्या नोज कि लाइकली टू कॉज डेथ, ठीक है, लाइकली टू कॉज डेथ। तो यहाँ पे हमारा मेंसरिया में कुछ चेंज आ गया। यहाँ पे अगर मैं कल्पेबल होमिसाइड की बात करूंगा तो वहां पे क्या लिखा था? Intention to cause such bodily injury which likely to cause death. यहाँ पे बोला है कि जो ऑफेंडर है उसकी इंटेंशन तो है बॉडली इंजरी कॉज करना, लेकिन ऑफेंडर जानता है भाई मैं इतनी जोर से वार कर रहा हूं कि बंदे की जान जानी ही जानी है, बंदे की जान जानी ही जानी है, ये बात मैं जानता हूं। मैं इन द सेंस ऑफेंडर ये बात जानता है कि वो इतनी जोर से डंडा मारे सर पे, उसको पता था कि मैं यहीं पे इसके ना चोट लगी हुई है और इसी जगह पे मैं इसके डंडा मारूंगा तो इसकी हड्डी टूट जाएगी और ऑटोमेटिकली इसकी हाथों हाथ डेथ हो जाएगी। ये बात ऑफेंडर जानता है, इसीलिए हम मर्डर पे यहां पे लेके आ रहे हैं। लॉजिकली क्लियर हुआ? ठीक है, लॉजिकली क्लियर हुआ? समझ रहे हो मेरी बात या नहीं? अरे बता दो तो तुम लोग चैट बॉक्स पे, मैंने तुम लोगों से क्वेश्चन पूछा, तुम लोग शांत बैठे हुए हो, तुम लोग जवाब नहीं दे रहे यार। अब ये वाला क्वेश्चन मैंने पूछा तुमसे, समझ में आई बात, तुम लोग इसमें भी शांत बैठे हो। शांत नहीं बैठा जाएगा यहाँ पे। अगर आप क्लास में आए हो अटेंड करने के लिए तो आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा मेरे साथ में, ठीक है। थर्ड वाली मेंसरिया कौन सी है? Intention to cause such bodily injury, जहां पे बॉडीली इंजरी जो दी है वो सफिशिएंट है in ordinary course of nature which causes to death. अब अगर मैं कल्पेबल होमिसाइड की तीसरी वाली मेंसरिया की बात करूं, वहां पे क्या था? Knowledge which likely to cause death. लेकिन मर्डर की तीसरी मेंसरिया कौन सी है? देखो यहाँ पे ना नाम दे दो, ये हो गया हमारा एम वन मर्डर की पहली वाली मेंसरिया, ये हो गई एम टू मर्डर की सेकंड वाली मेंसरिया, ये हो गई एम थ्री मर्डर की तीसरी वाली मेंसरिया, ठीक है। तो ये तीसरी वाली मेंसरिया कौन सी हुई, क्या है इसके अंदर मेंसरिया में ऐसा, ठीक है। तीसरी वाली मेंसरिया के अंदर ये क्या बोला हुआ है कि ऑफेंडर के पास इंटेंशन है कि भैया मैं बॉडली इंजरी तो कॉज करूंगा ही करूंगा, लेकिन इतनी भयंकर तरीके से मैं बॉडली इंजरी कॉज करूंगा जो कि सफिशिएंट है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ नेचर में डेथ कॉज होना, कि मैंने उसको इतनी जोर से मारा कि अगर उसका पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब होगी, डॉक्टर ने भी डिक्लेयर कर दिया कि जज साहब इस ऑफेंडर ने, अक्यूज ने इतनी जोर से मारा है, इसकी डेथ कंफर्म थी, होनी होनी कंफर्म थी कि अगर कोई, कोई भी व्यक्ति मारेगा इतनी जोर से डेथ होना कंफर्म होता है। तो यहां पे क्या हो गया कि उसने जो बॉडी इंजरी कॉज करी ऑफेंडर ने, वो इतनी जोर से मारने की या इतनी घातक, इतनी डेंजरस वाली उसने जो इतनी परेशान वाली करने वाली जो आ, वो करी है, क्या बोलते हैं, इंजरी कॉज करी है, सफिशिएंट है भाई वो ऑर्डिनरी एक आम जीवन के अंदर सफिशिएंट है डेथ कॉज होना। तो वैसे केस में तुम्हें लगता है कि कल्पेबल होमिसाइड में भेजेंगे, मर्डर में भेजना चाहिए ना, तीसरी एम थ्री के अंदर मेंसरिया में हाँ है ना, बताओ जल्दी, क्लियर है नहीं है? चलिए बहुत बढ़िया। अब इसके अंदर चौथी वाली मेंसरिया कौन सी है? चौथी वाली मेंसरिया कहने का मतलब है कि भाई ऑफेंडर को नॉलेज है, ऑफेंडर को नॉलेज है। किस बात की नॉलेज है? कि भाई मेरा जो एक्ट है, मैं जो एक्ट अपना करने जा रहा हूं वो इतना ज्यादा डेंजरस है, इतना ज्यादा एमिनेंटली डेंजरस है कि हर एक प्रोबेबिलिटी लगा लो, कोई भी तिकड़म लगा लो तुम, कोई भी प्रोबेबिलिटी लगा लो, सामने वाले बंदे की तो डेथ होनी ही होनी है, सामने वाले बंदे की तो डेथ होनी ही होनी है हर हाल में। या सामने वाले बंदे को तो बॉडीली इंजरी इतनी भयंकर होनी ही होनी है कि भाई उसकी डेथ हो जाएगी, कंफर्म हो जाएगी, ठीक है। और जो उसने एक्ट करा बिना कोई एक्सक्यूज के साथ करा, जो उसने एक्ट करा विदाउट एनी एक्सक्यूज के साथ में करा, इसको बोलेंगे हम क्या नाम दे देते हैं, एम फोर। बस। तो इससे मुझे एक बात क्लियर होती है, अगर कल्पेबल होमिसाइड को अगर मुझे याद रखना है वहां पे तीन मेंसरिया हैं, अगर मर्डर के लिए मुझे याद रखना है वहां पे चार मेंसरिया है। कल्पेबल होमिसाइड के लिए मेंसरिया मैंने आपको क्या बताई थी, इंटेंशन टू कॉज डेथ, जो कि मर्डर में भी है इंटेंशन टू कॉज डेथ। इसका प्रॉब्लम मैं भी सॉल्व करूंगा आपकी, ठीक है। कल्पेबल होमिसाइड में दूसरी मेंसरिया क्या क्या कहती थी, intention to cause bodily injury which likely to cause death, ठीक है। दूसरे वाले में एम टू में क्या बोल रखा है, इंटेंशन है बॉडली इंजरी कॉज करने की, ठीक है। ये जो गुब्बारे आते हैं ना, ये इसके ऐसे करने से आते हैं, ठीक है। तो मर्डर के अंदर क्या बोल रखा था कि बॉडली इंजरी कॉज करने की इंटेंशन तो है, लेकिन ऑफेंडर भाई क्या है, शातिर है, उसे पता है कि मुझे कितनी बुरी तरह से वार करना है, बंदे की जान जाएगी जाएगी। लेकिन कल्पेबल होमिसाइड में क्या पता है ऑफेंडर को? नहीं। कल्पेबल होमिसाइड में नहीं पता, मर्डर में पता है, ठीक है। इसलिए एम टू ये आ गया। तीसरी मेंसरिया पे आ जाते हैं हम कल्पेबल होमिसाइड की, या उसके बारे में भी बात करेंगे। मर्डर की एम थ्री पे आ जाओ। मर्डर की एम थ्री क्या कहती है, इंटेंशन है बॉडली इंजरी कॉज करने की, और ऐसी बॉडली इंजरी कॉज करनी भाई वो सफिशिएंट है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ नेचर में। कितनी बुरी तरह मार करा यार, ठीक है, कि सर पत्थर उठा के किसी के सर पे फेंक देना, तो आपको नहीं लगता यार कि ये सफिशिएंट है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ नेचर में डेथ कॉज होना? तुम बताओ खुद ही, सभी लोग मुझे बताओ कि आप लोगों को नहीं लगता क्या कि ये सफिशिएंट है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ नेचर में डेथ कॉज होना? कि भाई कोई इतना बड़ा पत्थर उठा के किसी के ऊपर सर पे फेंक रहा है तो मरना ही मरना है वो, ठीक है। वहां पे ऑफेंडर को अगर नॉलेज नहीं भी है ना, बट यहां पे तो आ जाएगा वो, एम थ्री में तो आ जाएगा, हाँ है ना, ठीक है। अब इस केस में अगर मैं बात करूं, इस केस में अगर मैं बात करूं एम फोर की बात करता हूं, एम फोर में क्या बता रखा है, और पहले कल्पेबल होमिसाइड थ्री पे आ जाओ। अब एम फोर और कल्पेबल होमिसाइड थ्री वाली इंटेंशन नॉलेज की बात कर रहे हैं ना। कल्पेबल होमिसाइड में नॉलेज में हमने क्या पढ़ा था कि लाइकली टू कॉज डेथ, कि जान जा भी सकती नहीं भी जा सकती, ठीक है। लेकिन अगर मैं मर्डर एम फोर पे आ जाता हूं, एम फोर में हमने क्या पढ़ा, यहां पर ऑफेंडर को नॉलेज है कि मेरे पास इतना एमिनेंटली डेंजरस मैं एक्ट करने जा रहा हूं, जहां पे सामने वाले बंदे की कोई भी तिकड़म लगा लो, तिकड़म इन द सेंस प्रोबेबिलिटी लगा लो, सामने वाले बंदे की डेथ होनी ही होनी है, हर हाल में होनी है, या फिर उसकी बॉडली इंजरी इतनी बुरी होनी है कि वो जान जाएगी जाएगी उसकी। जैसे कि इसको एग्जांपल अगर आप इलस्ट्रेशंस पढ़ोगे आपको इसके अंदर इलस्ट्रेशन भी मिलेगा कि मैं, मेरे पास बंदूक थी, मैं बंदूक लेके भीड़ में गोलियां दग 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 गोलियां चलाने लगा। अब एक बात बताओ, जो मेरे पास बंदूक है, ये बात मैं जानता हूं, बंदूक है मेरे पास, ये बात मैं जानता हूं कि अगर लोगों में गोलियां चलाऊंगा तो भाई हंड्रेड परसेंट है कि किसी ना किसी की तो डेथ जानी ही जानी है, हाँ है ना। तो अब अगर मैं बंदूक निकाल के गोलियां चला रहा हूं भीड़ में, तो यार किसी को तो लगेगी, कोई तो जान जाएगी जाएगी, हाँ है ना। तो वहां पे अगर मेरी इंटेंशन नहीं भी है, भाई नॉलेज तो है ना मेरे को, मेरे को नॉलेज तो है कि मेरा एक्ट इतना ज्यादा डेंजरस है कि मैं दुख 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 गोलियां चला रहा हूं पब्लिक के अंदर, आ, किसी ना किसी को गोली लग के प्रोबेबिलिटी है कंफर्म वाली डेथ कॉज होगी, या उसको बॉडली इंजरी की बुरी वाली कॉज होगी जिससे बंदा मर सकता है, हाँ है ना। तो एम फोर में जाएगा फिर वो तीन सौ दो लगेगी फिर भी। एम आई क्लियर? अब बताओ हमने क्या पढ़ा, एक बार हम अपना वो खोल लेते हैं, क्या बोलते हैं, हाँ अब आ जाओ मर्डर की मेंसरिया पे, अब आ जाओ मर्डर की मेंसरिया, एम वन, ठीक है, एम वन, एम वन क्या था भैया, intention, intention to cause death, intention to cause death. M two पे आ जाओ, intention to cause death, to cause, likely to cause death लिख लो, लाइकली टू कॉज डेथ, सही, which likely to cause death. But यहां पे क्या बात आ रही है, यहां पे ऑफेंडर बात जानता है, यहां पे क्या बात आ रही है, यहां पे ऑफेंडर बात जानता है, ऑफेंडर नोज। क्लियर हो गई मेरी बात, बताओ जरा। ठीक है, अब हमारी जो मेंसरिया है तीसरी वाली कौन सी है, एम थ्री, यहां पे भी इंटेंशन है, किस चीज की इंटेंशन है यहाँ पे बताओ, इंटेंशन टू कॉज वही सेम है, intention to cause, intention to intention to cause bodily injury which likely to cause death, ठीक है। लेकिन यहां पे हमने क्या पढ़ा था, यहां पे क्या बात आ रही है यार, सफिशिएंट है, सफिशिएंट है in ordinary course of nature, sufficient है in ordinary ordinary course of nature. Am I clear? अब एम फोर पे आ जाओ, अब आप लोग एम फोर पे आ जाओ। एम फोर पे हमने क्या पढ़ा था? एम फोर पे हमने पढ़ा था कि ऑफेंडर को नॉलेज है, अपराधी को नॉलेज है। किस चीज की नॉलेज है? कि भाई साहब मेरा एक्ट जो है इतना एमिनेंटली डेंजरस है, मेरा एक्ट जो है इतना एमिनेंटली डेंजरस है कि सामने वाले बंदे की तो डेथ जानी ही जानी है, सामने वाले बंदे की तो डेथ जानी ही जानी है। या फिर अगर डेथ, या फिर सीधा डेथ नहीं गई तो भाई उसको बॉडली इंजरी इतनी भयंकर कॉज होनी ही होनी है जो कि डेथ हो ही जाएगी, ठीक है। और ये जो मेरा एक्ट है ये कोई भी विदाउट एक्सक्यूज के अंदर है, विदाउट एक्सक्यूज के अंदर ये एक्ट मैंने भाई साहब करा है। ये है हमारा मर्डर की मेंसरिया। आप लोग बताओ याद हुई आप लोगों को साथ साथ चीजें? शिवम चंद्रा कह रहे हैं सर 299 में भी लाइकली टू कॉज डेथ है, बट भाई 299 में ऑफेंडर को नॉलेज नहीं होती, ठीक है, ऑफेंडर को नॉलेज नहीं होती कि भैया मैं जो मार तो रहा हूं यार उससे बंदे को जान जाएगी नहीं जाएगी। मर्डर के अंदर आए ऑफेंडर को नॉलेज है कि मैं मार रहा हूं, एक बार चाकू मारूंगा, नहीं मारा दूसरी बार मारूंगा, तीसरी बार मारूंगा, चौथी बार मारूंगा चाकू में, ठीक है, वहां पे ऑफेंडर को नॉलेज है, ठीक है। और कल्पेबल होमिसाइड में नॉलेज नहीं होती, ऑफेंडर को जानकारी नहीं होती। इसी समझ में आ गई मेरी बात, ठीक है, ये फर्क है बस कल्पेबल होमिसाइड मर्डर। और एक मेजर कंफ्यूजन मैं आपकी अभी दूर कर ही देता हूं, मैं आपकी दूर कर ही देता हूं, ठीक है। आप लोग इतनी चिंताजनक में रहोगे इससे बेटर है मैं आपकी कंफ्यूजन दूर कर ही देता हूं। अभी मैंने सेक्शन नंबर 299 के अंदर जो पहली वाली मेंसरिया है वहां पे मैंने क्या पढ़ा था, इंटेंशन टू कॉज डेथ, ठीक है। सेक्शन नंबर 300 में M1 के तौर पे मैंने क्या पढ़ा था, इंटेंशन टू कॉज डेथ। अब बताओ क्या है मतलब, क्या है दिक्कत, ये प्रॉब्लम आ गई। अब यहां भी इंटेंशन टू कॉज डेथ, यहां भी इंटेंशन टू कॉज डेथ। अच्छा आप लोग मेरे को एक, आपसे मेरे को एक क्वेश्चन पूछना है, मेरे को आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछना है कि आपके दिमाग में ऐसा ये वाला क्वेश्चन कभी जीवन में आया? आपने कभी ipc पढ़ी होगी या कॉलेज में पढ़ी होगी या किसी टीचर से पढ़ी होगी या कभी भी ये एक डाउट आया कभी जीवन में आपके कि यार यहाँ भी इंटेंशन टू कॉज डेथ है, यहाँ भी इंटेंशन टू कॉज डेथ है, और आपको भी मैंने बेरेक भी पढ़वाया था, तो ये डाउट आपके मन में आया और आपको किसी ने ये डाउट क्लियर करा? मेरा ये क्वेश्चन पहले का जवाब दो, ठीक है, क्योंकि जब तक आप जवाब नहीं दोगे भाई मेरे दिमाग में क्लियरेंस आएगी नहीं, जब तक आप जवाब दोगे नहीं मुझे समझ में आएगा नहीं, और मुझे समझ में नहीं आएगा तो मजा नहीं आएगा। फिर बता दो भाई, I am waiting for your answers. बता दो भाई, बता दो यार। अगर आपको ये आता है तो मैं क्या ये क्वेश्चन स्किप करूं फिर? अगर आपको इसका आंसर आता है तो just I will skip the answer, skip the question, ठीक है। फिर मैं चलो ये स्किप कर देता हूं अगर आपको इसका क्वेश्चन आता है तो। चलो फिर हम केस लॉ की तरफ बढ़ते हैं अगर आपको ये क्वेश्चन आता है तो, ठीक है। हाँ, शिवम चंद्रा जी को ये क्वेश्चन आता है, वेरी नाइस। चलो हम आगे चलते हैं, इतने हम ये आगे चलते हैं। इसके अगर मैं मर्डर के केस लॉ की बात करूं, मर्डर के केस लॉ की बात करूं मैं, ठीक है, तो मर्डर का केस लॉ एक आपको याद रखना है हमेशा। ये केस है अ, Ajmer Singh versus state, Ajmer Singh versus state, ठीक है, अजमेर सिंह वर्सेस स्टेट आपको केस याद रखना है अपना, अजमेर सिंह वर्सेस स्टेट। इस केस में क्या हुआ था? ये मर्डर का केस है हमारा, ठीक है, सेक्शन नंबर 300 का मर्डर का केस है, ये हमारा मर्डर का केस है। मर्डर और कल्पेबल होमिसाइड में यहाँ पे कंफ्यूजन थी। आपको पता होगा कि एक हमारा सेक्शन नंबर 299 है जो अभी हमने पढ़ा, उसके अंदर थर्ड वाली मेंसरी आती है, उसके अंदर एक थर्ड वाली मेंसरी आती है। थर्ड वाली मेंसरी हमने कौन सी पढ़ी थी? थर्ड वाली मेंसरी हमने कौन सी पढ़ी थी? हमने थर्ड वाली बात करी थी कि यहाँ पे नॉलेज टू कॉज डेथ की बात करी थी, ठीक है, कि knowledge which likely to cause death, तो वो हमारा कल्पेबल होमिसाइड में आएगा, ठीक है, वो हमारा कल्पेबल होमिसाइड के अंदर आएगा। समझ रहे मेरी बात? इसके अंदर क्या हुआ था कि आ, आपने देखा होगा शादी ब्याह के अंदर, शादी ब्याह के अंदर लोग बंदूक निकालते हैं और हवा में फायर करते हैं, आए ना, शादी ब्याह हो गए या नॉर्मली भी कि आप हवा में गोली चलाते हो शादी ब्याह के अंदर। Now there is a question कि अगर कोई व्यक्ति ने, जैसे कि ए नाम के व्यक्ति ने अपनी बंदूक निकाली, बंदूक निकालने के बाद में हवा में गोल फायरिंग करी है, हवा में फायरिंग करने लग गया और ऊपर छज्जे पे एक लड़का खड़ा हुआ था या लड़की खड़ी हुई थी या कोई आंटी खड़ी हुई थी या कोई आदमी खड़ा हुआ था, उस व्यक्ति को वो गोली लग गई और वो बंदा मर गया। Now there is a question, A के ऊपर क्या लाइबिलिटी बनेगी? यही क्वेश्चन हमारा अजमेर सिंह वर्सेस स्टेट के केस में ये क्लियर करा था। अजमेर सिंह वर्सेस स्टेट के केस में यही क्वेश्चन क्लियर करा था। ठीक है, ठीक है शिवम चंद्रा जी, बता दूंगा मैं भी, क्योंकि मुझे लग रहा था कि आप लोगों को वो क्वेश्चन आता होगा, इसलिए मैंने बताया नहीं, क्योंकि मैंने आपसे पाँच छः बारी, कम से कम दस बारी मैंने आप लोगों से पूछा कि आपको आता है, आता है, आता है, नहीं आता है, नहीं आता है, तो कोई तो बताए यार मुझे। तो अगर मैं तो यही एज्यूम करूंगा आपको आता होगा ये पॉइंट, आप लोग अपना आंसर देने के लिए बता ही नहीं रहे यार। ठीक है, जब तक आप बताओगे नहीं तो मुझे पता कैसे लगेगा। मैं जब आप लोगों के पास ये क्लास लेके आया हूं तो आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना कि जब टीचर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो आपका भी पार्टिसिपेशन होना बहुत जरूरी है। ऐसा तो है नहीं कि अपने कन्वीनियंस के हिसाब से जितना जवाब आपको देना है बस उतना दोगे, टीचर कुछ पूछ रहा है वो भाड़ में जाए, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। ऐसा तो नहीं होना चाहिए, इट इज वेरी डिसरिस्पेक्टफुल। ठीक है, मैंने आपसे पहले भी, भी पांच मिनट पहले भी या सात मिनट पहले भी क्वेश्चन पूछा था यही वाला कि आपको आता है, आता है, उस टाइम पे किसी बच्चे ने जवाब नहीं दिया था। इट इज वेरी बैड। ठीक है, चलो पहले हम इस पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, हम आगे चल चुके हैं। तो, तो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा कि अगर कोई व्यक्ति अपना हवा में फायरिंग करता है तो ऐसे केस में हवा में फायरिंग करना और ऊपर किसी को छज्जे पे कोई खड़ा होगा उसको गोली लग जाती है, तो क्या ये कल्पेबल होमिसाइड या मर्डर का केस बनता है? क्योंकि मैंने आपको कल्पेबल होमिसाइड की भी मेंसरिया बताई है, मर्डर की भी मेंसरिया बताई है, तो यहाँ पे कंफ्यूजन आ गई थी, जो कि अजमेर सिंह वर्सेस स्टेट के केस में बात क्लियर करी थी। यहाँ पे बोला गया था कि भाई देखो, ए ने जब ऊपर हवा में गोली चलाई, यहाँ पे एक डब्ल्यू खड़ा हुआ था छज्जे पे, ठीक है, और यहाँ पे जब गोली की फायर करी, ठीक है, ए फायर करते हुए डब्ल्यू को लग गई। क्या ए डब्ल्यू को जानता है? नहीं जानता। क्या ए डब्ल्यू को, और अगर मैं कल्पेबल होमिसाइड से मैच कर रहा हूं, कल्पेबल होमिसाइड में सबसे पहली मेंसरिया कौन सी थी हमारी? इंटेंशन टू कॉज डेथ। तो क्या ए के मन में इंटेंशन थी डब्ल्यू को मारने की? नहीं थी। क्या ए के मन में इंटेंशन थी कि मैं डब्ल्यू को ऐसी बॉडीली इंजरी कॉज करूंगा जैसे कि उसकी जान चली जाएगी? नहीं थी। क्या ए को नॉलेज थी क्या? क्या ए नाम के व्यक्ति को नॉलेज थी क्या कि अगर मैंने गोली चलाई तो अगर कोई व्यक्ति खड़ा होगा उसको गोली लग सकती है? नॉलेज होना, नॉलेज तो भाई आपको, मतलब आप मेरी क्लास ले रहे हो तो आपको नॉलेज है ना इस चीज की कि आप पढ़ाई करने आए हो, अपनी आ, सोच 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 रहे हो ना कि मैं अब क्लास ज्वाइन कर रहा हूं, सुबह सुबह रिवीजन कर रहा हूं, तो मेरे मन में इंटेंशन है या मेरे मन में नॉलेज है कि हाँ मैं पढ़ने आया हूं। या आप अगर गाड़ी तेज चला रहे हो तो आपके मन में एक तरह से नॉलेज तो होगी ना कि यार अगर बाई चांस कोई मेरे हाथ से स्टेयरिंग फिसल गया, किसी को ठुक सकती है, किसी को लग सकती है। नॉलेज तो होती है हर चीज की, हाँ है ना, कि अगर मैं जो है अपना लोडेड गन पब्लिक प्लेस पे लेके जा रहा हूं, ठीक है, तो अगर लोडेड गन में से चोरी हो गई या किसी ने चुरा ली, ठीक है, तो वो बंदा जो चुराएगा वो किसी को भी जान से मार सकता है। नॉलेज तो है ना तो इसमें ड्यू केयर एंड कॉशन आपकी होनी चाहिए, आप अपनी बंदूक छुपा के रखो, संभाल के रखो, बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्शन के साथ रखो, ठीक है। ऐसे केस में ए नाम का व्यक्ति जब हवा में फायरिंग कर रहा है तो इसको ये थोड़ी ना बोलेंगे कि भाई वो तो बच्चा है या फिर वो तो नादान है, वो तो इनोसेंट है, उसको तो पता ही नहीं था कि ऊपर कोई खड़ा हुआ है, या फिर उसको तो पता ही नहीं था कि वो गोलियां जो चला रहा है उससे किसी को लग सकती है। ये तो जायज बात नहीं है। आपको इंटेंशन नहीं थी, हम मान रहे हैं, आपको इंटेंशन बॉडली इंजरी कॉज करने की नहीं थी, हम ये मान रहे हैं, लेकिन भाई साहब आपको नॉलेज तो थी ना कि जब इतने सारे लोग छज्जे में आपकी बारात जाते हुए देख रहे हैं और आप हवा में गोली चला रहे हो, तो अगर किसी को गोली लग गई फिर आपको इतनी तो नॉलेज थी। इसीलिए ए नाम के व्यक्ति को कन्विक्शन मिली थी कहां पे, सेक्शन नंबर 299 क्लॉज नंबर 3 की मेंसरिया के साथ में, जो कि पनिशेबल होता है हमारा सेक्शन नंबर 304 पार्ट नंबर 2 के तहत। I rest my case my lord, I rest my case my lord. ठीक है, हरलीन कौर कह रही हैं कि सर ये हमारा एमिनेंटली डेंजरस एक्ट है। Sorry, it is not a eminently dangerous act, it will be considered as अपना सेक्शन नंबर 299 क्लॉज 3 के अंदर, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था, अभी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एमिनेंटली डेंजरस एक्ट के अंदर वो तब माना जाता है कि जब मैं अपनी बंदूक निकाल के पब्लिक प्लेस में गोलियां अपनी चलाने लग रहा हूं। उस केस में ये बात पता क्लियर होती है कि मैं जो लोगों के ऊपर भारी भीड़ के अंदर मैं जो गोलियां चला रहा हूं, भाई वो मेरा एमिनेंटली डेंजरस एक्ट है, 100% कंफर्म है कि उससे अगर किसी व्यक्ति को गोली लगेगी बंदा मरेगा ही मरेगा, पूरी प्रोबेबिलिटी है कि डेथ कॉज होगी, या फिर किसी को इतनी बुरी तरह से बॉडली इंजरी कॉज होगी इससे बंदे की जान जानी ही जानी है, कंफर्म है। लेकिन यार यहाँ पे जब मैंने आपको एग्जांपल दिया अजमेर सिंह वर्सेस स्टेट के केस में, वहां पे जो बंदूक चलाई थी मारने के लिए थोड़ी चलाई थी, बट लग गई तो उसके लिए नॉलेज, नॉलेज के अंदर कंसिडर्ड होगा, एमिनेंटली डेंजरस एक्ट में नहीं बोलेंगे इसे। क्लियर है मेरी बात? ठीक है। अब आप लोग अगर चाहते हो तो मुझे बताओ पहले तो, क्योंकि मेरे को क्लियर नहीं है अभी भी आप लोगों से कि क्या आप लोगों का इसका, इसका मतलब जानना चाहते हो या नहीं जानना चाहते। प्लीज एक बारी मुझे क्लियर कर दो। जब तक आपकी तरफ से इनिशिएटिव नहीं आएगा तो मुझे पता कैसे लगेगा। थोड़ा सा बताया करो, बताया करो चैट बॉक्स के अंदर, क्योंकि हम ऑफलाइन क्लास तो ले नहीं रहे, ऑनलाइन ले रहे हैं, तो जितना ज़्यादा आप बताओगे मुझे टाइप करके उतना ज़्यादा मेरे तक आपकी बात आएगी। क्योंकि मैं भी अगर कम बोलूँ, मैं बोलूँ देखो 299 में ना, अ, 3 मेंसरियाँ होती हैं और 300 में 4 मेंसरियाँ होती है, बच्चों पढ़ लेना ये, तो आपको समझ में आएगी मेरी बात? नहीं आएगी। तो जितना ज़्यादा मैं एक्सप्रेसिव बनूंगा उतना ज़्यादा आप लोगों को समझ में आएगा, हाँ है ना। तो जितना ल-, ज़्यादा आप लोग मेरे को अपनी तरफ से पार्ट पे बताओगे उतना ज़्यादा मैं भी आपकी बात समझ पाऊंगा। है बात या नहीं है? ठीक है, चलो समझ रहे हो, थोड़ा वर्बल कम्युनिकेशन का मतलब समझ रहे हो ना, ये होता है यार, मैं पढ़ा पढ़ा के ये बात समझाऊं, पहले नहीं समझता था मैं। ठीक है, चलो आ, हम चलते हैं। सबसे पहली बात हमेशा याद रखना, अगर ए नाम के व्यक्ति ने बी के सर में गोली मारी है, अगर ए नाम के व्यक्ति ने बी के सर में गोली मारी है तो ये क्या माना जाएगा? क्लियर रूप से मर्डर, क्लियर रूप से मर्डर। यहां पे इंटेंशन थी ए की, ठीक है, और जो बॉडी पार्ट में मारी है सर पे मारी है, ठीक है, तो इंटेंशन थी पूरी क्लियर रूप में, तो ए को हम कहां लाइबल ठहरा देंगे? 302 में। 302 में कन्विक्शन कहां मिलेगी? या तो लाइफ इंप्रिजनमेंट में जाएगा या डेथ में जाएगा, ठीक है, या तो लाइफ इंप्रिजनमेंट में जाएगा या फिर डेथ में जाएगा, खत्म कहानी, ठीक है, क्लियर है। तो भैया ये किस चीज की बला है? देखो ये इस चीज की बला है। अब थोड़ा सा ध्यान से समझ, आपने देखा होगा हमारे सेक्शन नंबर 300 में कुछ एक्सेप्शंस दे रखी है। हमारे सेक्शन 300 में कुछ एक्सेप्शंस दे रखी है, पता है किसी को कितनी एक्सेप्शन है? कोई मुझे बता सकता है कितनी एक्सेप्शन है? कोई मुझे बता सकता है? हमारे पर्टिकुलर पांच तरह की वो होती है एक्सेप्शन, ठीक है यार, एक बारी मुझे बता दो कितनी तरह की वो होती है, ठीक है। पहली तो होती है हमारी ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन, ठीक है, पहली हमारी होती है grave and sudden provocation, short form में लिख देता हूं। पहली होती है हमारी ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन, दूसरी होती है excess use of right of private defence, ठीक है, excess use of right of private defence. कितने लोग हैं अभी ऑनलाइन एक बार बता दो, ठीक है, बाकी लोग यार बहुत लेट आए हैं, आप लोग अगर क्लास में लेट आओगे काम नहीं चलेगा भाई, ठीक है, आप अगर क्लास में लेट आओगे काम नहीं चलेगा। सुबह 9 बजे क्लास स्टार्ट हो गई थी। और अगर पब्लिक सर्वेंट जो है वो डेथ कॉज कर देता है तो ये भी हमारा किसमें आएगा? ये भी हमारा आ, उसमें आएगा, मर्डर के एक्सेप्शन में आएगा। और अगर भैया बंदों के आपस में सडन फाइट हो गई हो, उसमें किसी की जान चली जाए, तो ये भी हमारे किसमें आएगा? मर्डर के एक्सेप्शन में आएगा, हाँ है ना। और पांचवी में पांचवी एक्सेप्शन हमारी कहां पे क्या आती है कि अगर बंदे ने डेथ कॉज करी है लेकिन कंसेंट के साथ, कि अगर कोई व्यक्ति बोले भाई तू मुझे मार दे यार, प्लीज यार मार दे यार, प्लीज मार, प्लीज मार दे, मार दे, मार दे, तो अगर वो जो व्यक्ति बोल रहा है मेरे को मार दे, वो 18 से ऊपर की उम्र का है, तो अगर फिर मार दिया जाता है उसे, तो ऐसे केस में ये मर्डर ना बोल के मतलब मर्डर तो हो गई है लेकिन उसके एक्सेप्शन में आ जाएगा, death cause death by consent. Clear है मेरी बात? यही पांच तरह की हमारी मेंसरिया होती है, इसके अलावा तो कोई मेंस वो पांच तरह की एक्सेप्शन होती है, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा लॉजिक समझो, अब थोड़ा सा ट्विस्ट में बदल रहा हूं।
जीवन में कभी भूलोगे नहीं, याद रखना। अभी मैंने क्या बोला, ए नाम के व्यक्ति ने बी के सर में गोली मारी, ठीक है, चलो ठीक है, मर्डर के लिए सजा होगी, लाइफ इंप्रिजनमेंट में जाएगा या डेथ के लिए जाएगा, बात खत्म हो जाती है। कल्पेबल होमिसाइड में कब बना सकते हैं हम? अगर ए नाम के व्यक्ति ने बी को गोली मारी है सर में, क्लियर है, लेकिन क्यों मारी है? बी ने उकसाया ए को कि तू तो पागल है, तेरे तो बस की कुछ नहीं है, या फिर गाली गलौच करी हो, या कुछ भी गुस्सा दिलाने वाली फीलिंग करी हो, ठीक है, जिससे कि ए नाम का व्यक्ति को गुस्सा आए और ए ने गुस्से में आके बंदूक उठाई, ठें, सीधा खत्म। तो क्या आपको लगता है ये किसमें आ रहा है? मर्डर के एक्सेप्शन में कहीं ना कहीं आ रहा है ये, बताओ, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी आ रहा है कहीं पे, यहां पे आ रहा है ये। अब यहां पे जो ए नाम के व्यक्ति ने बी के सर में गोली मारी है, वो कैसे मारी है? ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन, हाँ या ना बताओ जरा, ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन बताओ, हाँ या ना? ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन के अंदर ये बात आ रही है। अब क्या आपको लगता है कि अब ए के ऊपर मर्डर का चार्ज लगेगा? भाई बंदे ने बी के सर में गोली मारी है, हम ये मानते हैं। अगर कोई ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन नहीं होता तो हम क्या बोलते हैं इसे? Intention to cause death, M one में, एम वन तीन सौ दो के लेकर पनिशमेंट जाएगा। लेकिन अब मैटर क्या आ गया, अब एक फैक्ट क्या आ गया, grave and sudden provocation, murder में जा सकता है अभी ये बताओ जरा? मर्डर में तो जाएगा नहीं, अब तीन सौ दो तो लगेगी नहीं, क्लियर है, इतनी बात है। क्या अब और कहीं देखना है हमारे को, क्या और कहीं पनिशमेंट है इसकी इंटेंशन टू कॉज डेथ की? हमारे दिमाग में क्या आएगा, कल्पेबल होमिसाइड की पहली वाली मेंस। तो अब ये 299 में आ जाएगा। अब देखा जाएगा कि जो ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन में अब, अब ये पनिशमेंट कहां होगा, 304 में। Now it will be punishable for section number 304, 302 ना लगकर अब 304 लगेगी। अब वो देखा जाएगा कि इंटेंशन टू कॉज डेथ वाला आ गया, तो ऐसे केस में 302 के पार्ट नंबर 1 के अंदर पनिशेबल होगा, जिसमें कि पनिशमेंट कितनी है बताओ, लाइफ इंप्रिजनमेंट तक की पनिशमेंट मिल सकती है इसको अब, या फिर 10 साल तक के मिल सकती है। और यहां पे कितनी मिल रही थी, लाइफ इंप्रिजनमेंट या डेथ, भाई डेथ, यहां पे 10 साल तक तो आ रहा है बंदा, समझ गए। वकील लोग इसी पैसे, इसी चीज का पैसा चार्ज करते हैं, वकील लोग जो है यही चीज को खेलते हैं कोर्ट के अंदर कि मर्डर का चार्ज लगा उसको नीचे गिराकर कल्पेबल होमिसाइड पे ले आओ और यहां पे कन्विक्शन दिला दो, 302 ना लगवा के 304 पे ले आओ, इसमें बंदे को 10 साल तक की तो सजा दे दिलवा सकते हैं हम। क्लियर हुआ मेरी बात? अब अगर बंदे ने मर्डर कर दिया, मतलब जान से मार दिया, 302 लग गई है, तो डिफेंस काउंसिल इनमें से अगर कोई बात प्रूव कर देता है कि जज साहब ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन में कराए, अरे जज साहब excess use of right of private offence में कराए, अरे जज साहब पब्लिक सर्वेंट ने डेथ कॉज कर दी, अरे जज साहब सडन फाइट हो रही थी हमारी, तो आ, मेरे को मारपीट, मेरे को मारने के लिए आ रहे थे, एकदम लड़ाई झगड़ा हो गया हमारे, मैंने मार दिया चाकू, तो चाकू तो मारा है, डेथ मर्डर है, लेकिन जज साहब हम क्या करें, सडन फाइट थी, सडन फाइट में एक्सेप्शन आ गया, मर्डर के चौथी वाली एक्सेप्शन आ गई, 304 लगाओ सर साहब, फिर तो 302 मत लगाओ, 304 लगाओ। इंटेंशन हम मान रहे जैसा थी, लेकिन मर्डर वाली इंटेंशन तो थी हम मानते हैं, लेकिन वो एक्सेप्शन में आ रहा है ना मर्डर के, अब एक्सेप्शन में मर्डर क्या आ रहा है, तो जैसा 302 मत लगाना, 304 लगाना। लॉजिकली क्लियर हुआ मेरी बात, ठीक है। या फिर डेथ कॉज बाय कंसेंट, जैसा मैंने मारा है जान से, मानता हूं मैं, इंटेंशन थी पूरी मेरी बिल्कुल, लेकिन जैसा आप डेथ कॉज बाय कंसेंट करा तो मेरे लिए अब इंटेंशन टू कॉज डेथ में कल्पेबल होमिसाइड में आएगा, तो मेरे पर चार्ज 302 का ना लगाना, 304 का लगाना, क्योंकि ये जो इंटेंशन है जैसा आप, ये मेरे कल्पेबल होमिसाइड वाली इंटेंशन है। और कल्पेबल होमिसाइड वाली इंटेंशन कैसे है, ये मर्डर के 5 एक्सेप्शन। याद रखना जीवन में जब तक एक्सेप्शन प्रूव नहीं होंगे तब तक 100% आपके ऊपर 302 लगेगी। अगर आपने एक्सेप्शन मर्डर की प्रूव कर दी तो ऑटोमेटिकली आपके ऊपर कल्पेबल होमिसाइड ये वाली इंटेंशन लगेगी, मतलब ये वाला 2991 लगेगा। फिर लॉजिकली क्लियर हो गया। आधे से ज्यादा दुनिया ये गलत करती है। आप देख लेना, कहीं पे भी यूट्यूब यूट्यूब पे पढ़ लेना, किसी दूसरे लेक्चर ले लेना, कोई आपको ये चीज एक्सप्लेन कर देगा तो पॉइंट है। याद रखना मेरी बात, जीवन में हमेशा याद रखना, इसके अलावा और कोई सोल्यूशन नहीं है। आप किसी से भी पढ़ रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, अगर ये आपको एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा है तो तौबा तौबा, ठीक है। नहीं, थोड़ा सा माइनर डिफरेंस होता है सचिन, ये Shivam Chandra ji, grave and sudden provocation sudden fight के अंदर, यहाँ पे प्री प्लान्ड वाली नहीं होनी चाहिए। ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन, आप और मैं बैठे हो और आपने मुझे उकसाया, पहले प्रोवोक करना है, यहाँ पे प्रोवोक करा जाता है, प्रोवोक मतलब उकसाना, उकसाना, ठीक है। फिर हमारी लड़ाई झगड़ा चालू हुआ। यहाँ पे क्या है कि हम अपना आपस में बैठे हुए हैं तो आ, पहले कोई पुरानी दुश्मनी हो, लेकिन हम आपस में लड़ाई कर रहे हो, यहाँ पे नो प्रोवोकेशन, यहाँ पे प्रोवोकेशन होना जरूरी है, यहाँ पे प्रोवोकेशन आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। ग्रेव एंड सडन पहली वाली मेंस एक्सेप्शन में आपको प्रोवोकेशन पहले प्रूव करना पड़ेगा, सडन फाइट पे no need to prove the provocation. तो इसलिए या तो यहाँ पे ले आओ केस, यहाँ पे हाथ तो ले आओ, बात सेम ही है, 304 ही लगेगी जहां पे आप प्रोवोकेशन प्रूव कर देते हो। अब मुझे बताओ, सबको ये डिफरेंस समझ में आ गया? सबको ये डिफरेंस समझ में आ गया? बताइए बताइए बताइए, सभी लोगों को डिफरेंस समझ में आ गया? जितने भी लोग हमारी क्लास अटेंड कर रहे हैं सभी लोगों को डिफरेंस समझ में आ गया? ये जो मेजर डिफरेंस है जो आपको लाइफ में बहुत कम लोग बता पाएंगे, याद रखना मेरी बात। क्लियर है? मैं आपके ऊपर अब कॉन्फिडेंट एक फील करूं, ठीक है। मैं अब आपको एक केस बता देता हूं, मैं आप लोगों को एक केस बता देता हूं, मैं आप लोगों को एक केस बता देता हूं, Virsa Singh versus state of Punjab का, ठीक है। Virsa Singh versus state of Punjab का एक केस आप लिख लो, ठीक है। एक सेकंड रुकिएगा जरा, आ गया उसके मैं, मेरे को मैंने निकाल के रखा हुआ था, चलो कोई बात नहीं, लिख लो एक केस लिख लो आप, मैं इतने आपके कमेंट्स पढ़ लेता हूँ, ठीक है। चलो लास्ट केस है हमारा, हमारी क्लास का लास्ट केस है, एक बारी हम पढ़ लेते हैं। Virsa Singh versus state of Punjab. ये मर्डर का केस मोस्ट इंपॉर्टेंट केस है, एग्जाम के अंदर आप ये लिख के आओगे तो बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। Virsa Singh versus state of Punjab, इसमें क्या बोल रखा है, क्या फैक्ट है वही, विरसा सिंह के ऊपर मर्डर का चार्ज लगा हुआ था, ठीक है, और डॉक्टर ने क्लियरली बोल दिया था, डॉक्टर ने अपनी पोस्टमार्टम रिपोर्ट बनाई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट को हम क्या बोलते हैं, P M R, postmortem report. और इसी के बेसिस पे केस डिसाइड होता है कि बंदा जाएगा नहीं जाएगा, बंदे के ऊपर चार्ज मतलब बंदा मर्डर में जाएगा या नहीं जाएगा, इसी के ऊपर डिपेंड करता है। क्योंकि यहाँ पे ना डॉक्टर लिख के भेजता है कि जैसा साहब आपको पता है जो वार करा था ना बॉडी पे वो सफिशिएंट था, जो वार करा था ना जज साहब वो सफिशिएंट था in ordinary course of nature के लिए, in ordinary course of nature के लिए वो सफिशिएंट था। ये डॉक्टर ना लिख के भेजता है, ये इसकी ड्यूटी होती है, और कोर्ट जो है वो इसी के आधार पे केस बनाता है। फिर कोर्ट जो है इसी के आधार पे केस बनाता है। तो डॉक्टर ने लिख के भेजा हुआ था कि जैसा मर्डर है, ठीक है। अब विरसा सिंह ने चैलेंज करा इस बात को। विरसा सिंह ने बोला जैसा पहली बात मर्डर के लिए कितनी मेंसरिया चाहिए, एम वन में मर्डर में कितनी मेंसरिया चाहिए, एम वन में हमने क्या पढ़ा था, एम वन में हमने पढ़ा था इंटेंशन चाहिए, intention to cause death. Virsa Singh ने बोला जैसा भी मेरी थी नहीं। एम टू में बोला जैसा intention to cause bodily injury which offender no, जैसा मैं जानता ही नहीं था ये बात। एम थ्री में intention to cause such bodily injury, जहां पे पूरी कंफर्म बात होती है, sufficient in the ordinary course of nature, जैसा मैंने ऐसा बार करा ही नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, फिर नॉलेज की बात आई जैसा मेरा कोई एमिनेंटली डेंजरस एक्ट था ही नहीं जिससे कि सारी प्रोबेबिलिटी में जान चली जाए, चलो जी ये हमारा एम फोर में आ गया, ठीक है। फिर अगर मर्डर पे नहीं आ रहा तो फिर कोर्ट अपना जो है क्या लगाता है, दिमाग लगाता है कि चलो मर्डर में तो आ नहीं रहा, अब कल्पेबल होमिसाइड की मेंसरिया देखते हैं, ठीक है। कल्पेबल होमिसाइड, क्या यहाँ पे कल्पेबल होमिसाइड का अगर मैं पहली वाली मेंसरिया की बात करूं तो क्या ये मर्डर के एक्सेप्शन में आ रहा है, नहीं आ रहा, ठीक है। क्या यहाँ पे वैसे एक बात बताऊं आपको, ये केस ना यहाँ पे पनिशेबल हुआ था क्योंकि डॉक्टर ने बोल दिया था ना कि sufficient in ordinary course of nature है। ऑब्वियसली आपकी इंटेंशन ना भी हो लेकिन डॉक्टर ने तो क्लियर बोल दिया ना कि आपका जो एक्ट था वो sufficient in the ordinary course of nature में था, तो बेटा आप किस में जाओगे, मर्डर थ्री में जाओगे। मर्डर थ्री मतलब एम थ्री, एम थ्री मतलब मेंसरिया नंबर थ्री। इसके लिए आपको सजा कहां मिलेगी, फिर तीन सौ दो में मिलेगी।
समझ आती है? ये सवाल बिरसा सिंह में, बिरसा सिंह में क्या हुआ था ना, एक्यूज ने भाला नहीं होता वो त्रिशूल टाइप, अरे वो त्रिशूल टाइप नहीं होता, वो ना पेट में डाल दिया था, किसी पेट में डाल दिया था। अब अब तुम खुद बताओ, पेट में डाल दिया है भाला भाई, it sufficient in ordinary course of nature में था, होगा नहीं होगा? ऑब्वियस ही बात है। कोई मैंने पत्थर वाला एग्जांपल दिया था कि पत्थर तुम किसी के सर पे मार रहे हो, तुम्हारी इंटेंशन आ भी है तो भाई sufficient in ordinary course of nature में तो है ना, और तुम एक पेट में भाला डाल रहे हो किसी के, obviously sufficient in ordinary course of nature. अब आपकी इंटेंशन थी नहीं थी भाई, हरकत तो तुम क्या कर रहे हो, तुम ये भी तो देखो। इसके लिए 302 लगाई या पनिशमेंट जो भी दी होगी कोर्ट ने, वो डिपेंड करता है। क्लियर है? तो मेरे हिसाब से मैंने आपको मोटा मोटा बहुत अच्छे से, बहुत ज़्यादा अच्छे से कल्पेबल होमोसाइड एंड मर्डर का पॉइंट्स बहुत ज़्यादा अच्छे से deeply with case law, with with bare act, with essential जो हमारे को चीज़ें याद होनी चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो अच्छे से रिवाइज करवा दी है एक घंटे के अंदर अंदर। अब आप लोग मुझे बताइए क्लास में पढ़ने के बाद आपको कैसा लगा, समझने के बाद में कैसा लगा, और आपके कंसेप्ट क्लियर हुए नहीं हुए, कैसा लगा आपको, प्लीज़ एक बारी मुझे बताइए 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 कैसा लगा सभी लोगों को, एक बारी चार्ट बॉक्स में बताइए। तो हमारा सेशन यहीं तक था। कल की क्लास में हम देखेंगे हम कौन सा टॉपिक लेके लेके आएंगे ipc का, आपको पोर्टल अपडेट हो जाएगा कुछ देर में, ठीक है जी। बाकी हमारा हरियाणा का बैच अपना चल रहा है, कल से हमारा हरियाणा का बैच शुरू हुआ है, 22 जनवरी 2024 3 बजे से हमारा हरियाणा का बैच शुरू हुआ है। तो आप लोग भी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, haryana judiciary का पेपर देना चाहते हैं, तो general knowledge, current affairs, supreme court के जजमेंट्स, हरियाणा की हिस्ट्री, हरियाणा का पूरा हम बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, हरियाणा का टूरिज्म, <clears throat> हरियाणा का कल्चर, पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट की कहानी, सब कुछ कवर अप करेंगे haryana judiciary के लिए, केवल और केवल याद रखना। तो जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो लोग अपना पर्टिकुलर बैच ज्वाइन कर सकते हो। Smart & Legal Guidance की ना एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, ठीक है। Smart & Legal Guidance की एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे तो ये आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। Google PlayStore ओपन अप कर लेना। Google PlayStore ओपन करने के बाद में यहाँ पे लिखना सर्च पे Smart & Legal Guidance, ठीक है। आपको ये वाली एप्लीकेशन शो हो जाएगी, आपको ये डाउनलोड कर देनी, ठीक है जी। जैसे एप्लीकेशन डाउनलोड कर लोगे उसके बाद आपका काम हो जाएगा, ठीक है जी। और भी बैचेज हैं, ipc का भी अपना बैच चल रहा है अपना, और उसके बाद हमारा पर्टिकुलरली सीआरपीसी का भी बैच चल रहा है। सीआरपीसी के अंदर बहुत सारे बच्चों को फ़ायदा हो रहा है, याद रखना मेरी बात। तो जित अभी तक आप लोगों ने अगर देखा नहीं है तो एक बार ट्राई करना। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन के अंदर। Bye, take care all of you, have a good day and have a good morning all of you, have a good day all of you, ठीक है। Bye, take care, signing off, thank you all of you.